यह कहानी है 1938 केरली नाम के एक आदमी की Hungarian RV और वो उस कंट्री का बेस्ट पिस्टल शूटर था जितनी भी नाशनल चैंपियंशिप्स हुई थी उस कंट्री में उसको वो जीट चुका था और सबको अल्मस्ट कंट्री में जो ऑलम्पिक्स होने वाले हैं उसमें गोल्ड मेडल केरली को ही मिलेगा और उसने सालों से ट्रेनिंग करी थी उसको एक ही सपना था एक ही फोकस था कि मुझे अपने इस हाथ को दुनिया का बेस्ट शूटिंग हैंड बनाना है पैस बनाना है पैस बनाना है और वो काम्याब हो गया उसने बना लिया बेस्ट शूटिंग है सिर्फ दो साल का फक्त 1938 में एक आर्मी का ट्रेनिंग कैम चल रहा था च्योंकि वो आर्मी में था तो एक एक्सिडेंट हो गया उसके उसी हाथ में जिससे उसने गोल्ड मेडल जीतना था उसमें एक हैंड ग्रेनिट फट गए और वो हाथ चला गए जो उसका सपना था जो फोकस था सब खत्ब उसके बस दो रास्ते थे एक तो ये कि वो बाकी की पूरी जिदगी रोता रहे और कहीं जा करके छुप जाए या अपना जो गोल्ड था जिस पे उसने फोकस किया हुआ तो उसको पकड़ करके रखिए तो उसने फोकस किया उसके नहीं जो चला गया था जो उसके पास नहीं था उसने फोकस किया उसके जो उसके पास था जो उसके पास था और क्या था उसके पास में एक लेफ आड़ एक ऐसा हाथ जिससे उन लिख तक नहीं सकता था एक महीने तक उसको हॉस्पिटल में इलाज चला साथ के ले और सही एक महीने बाद और भी ट्रेनिंग शुरू करती ही साथ के ट्रेनिंग के एक साल बाद मतलब के 19.39 में वो वापिस आया नाशनल चैंपियंशिप्ट हो रही थी महीं पे हंगरी में और बाकी भी बहुत सारे पिस्टोल शूटर्स थे बाद उन्होंने जहा करके उसको कंग्राचुलेट किया भागी यार देखो यह होता है जस्बाप यह होती है स्पोर्च्मेंग स्पिरिट कि इतना सब कुछ होने के बाद भी तुम यहाँ पर आयो हमको देखने के लिए और हमारा होसला बढ़ाने के लिए किसी को नहीं पता था कि वो एक साल से अपनी ट्रेनिंग कर रहा था लेफ्ट हैंड की और उसने जवाब दिया मैं यहाँ पर तुम्हारा होसला बढ़ाने में आया तुम्हार साथ कॉंपीट करने आया हूँ तुमसे लड़ने आया हूँ प्यार हो जओ और कॉंपेटीशन हुआ बाकि सब वहाँ पर जितनी भी लोग थे वोर कॉंपीट कर रहे थे अपने बेस हैंड से ये अपने आया हैंड से ये इकॉंपीट कर रहा था अपने ओली हैंड से औली हैंड से कॉंजी था the man with the only hand, कैरली, चीत किया लेकिन वो यहां नहीं रुखा इसका गोल फ्लियर था कि मुझे इस हाथ को इस कंट्री का नहीं इस पूरी दुनिया का बेस्ट शुटिंग हैं बनाना है उसने पना सारा फोकुस उठा करके डाला नाइटीन फॉर्टी पे जब उल्म्टिक्स होने वाले थे लेकिन नाइटीन फॉर्टी स्के अलम्टिक्स गांसे लोग है वोल्ड वार की बेस्ट उसने अपना सारा फोकुस उठा करके डाल दिया नाइटीन फॉर्टी फॉर्म्टिक्स होने वाले थे उसके उपर और 1944 में जो उलम्पिक्स होने वाले जो वो भी कैंसे लोगे वोल्ड वार की वेज़ से फिर से कैंसे इसने इमना सारा फोकस उठा करके डाल दिया 1948 की उलम्पिक्स की 1938 में उसकी एज थी 28 साल 1948 में उसकी एज हो चुकी थी 38 एर्स और जो यंगर जो प्लेयर्स आते हैं निकल करके उचसे कॉंपीट करना मुश्किल होता चला जाता है लेकिद मुश्किल नाम का यह वर्ड थाई दी उसकी डिक्सरी वो गया पूरे वर्ल गे बेस्ट इंचर आय होने थे जो अपने बेस्ट आट Brave कर रहे थेरिया यॉरड और यह अपने ओली आउड चे अंप्गिट कर रहा था और कुए थी लेकिन वो तप भी नहीं रुटा। 1952, Olympics दुबारा कॉंपीट किया उसमें और इस बार गोल्ड मेडल कॉं जीता। गहर लीड। चार साल बार दुबारा से है। और पूरी की पूरी हिस्ट्री को बदल करके रख दिया, Olympics की। इस पर्टिक्लर कॉंपीटिशन में उससे पहले किसी भी एट्डीप ने लगातार दो गोल्ड मेडल्स नहीं चीते। अब किसी भी लूजर के पास चले जाओ, उसके पास लिस्ट होगी पहानों की। कि मैं इस वज़े से फेल हुआ अपनी लाइफ में, इस वज़े से मैं कुछ नहीं कर पाया। बहुत नबी लिस्ट है। उसी तरफ विनर के पास चले जाओ, उसके पास में हजार वजे होगी वो ना करने की जो वो करना चाहता है, सिर्फ एक वजे होगी वो करने की जो वो करना चाहता है और वो कर जाएगा सबस्टा करने की झाल